Hello dear student, good morning, good evening all of you. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप बहुत अच्छे हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से आप इस कोर्स को कवर कर रहे हैं। GST के प्रीवियस मैनी लेक्चर्स के अंदर हमने सप्लाई ऑफ GST को समझा था, टाइम ऑफ सप्लाई को समझा था। आज हम बात करने वाले हैं exemption from GST. हमने देखा था कि अगर कोई भी टैक्सेबल पर्सन, अगर कोई भी टैक्सेबल सप्लाई करता है, चाहे वो गुड्स की बात हो चाहे वो सर्विस की बात हो, आपको टैक्स चार्ज करना है और वो जो टैक्स चार्ज किया हुआ है वो आपको पार्टी से कलेक्ट करना है। इनपुट टैक्स क्रेडिट एडजस्ट करने के बाद जो भी पेमेंट बचता है वो पेमेंट आपको गवर्नमेंट को करना होता है। अब बात करते हैं sir exemption from GST. Exemption from GST का मतलब होता है कि गवर्नमेंट ने ये नोटिफाई किया हुआ है कि सर इस गुड्स या इस सर्विस पर हम आपसे टैक्स नहीं लेंगे। अब हम आपसे टैक्स नहीं लेंगे का मतलब क्या होता है, किससे टैक्स नहीं लेंगे? अगर कोई पर्सन है, अगर वो पर्सन इस टाइप की सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, अगर वो इस टाइप की सर्विस अगर प्रोवाइड कर रहा है, तो वो सामने वाले पर्सन जिसको भी वो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है उससे टैक्स चार्ज नहीं करेगा। क्या नहीं करेगा सर? उससे टैक्स चार्ज नहीं करेगा। अब सर यहां पर बात करते हैं कि गवर्नमेंट ऐसा क्यों करती है कि आप गुड्स से सप्लाई कर रहे हो, आप सर्विस की सप्लाई कर रहे हो, लेकिन सामने वाले पर्सन से वो बोल रहे हो कि सर टैक्स कलेक्ट नहीं करोगे तो सर काम कैसे चलेगा। तो यहां पर वो गुड्स और वो सर्विसेज आती है जो हर किसी को नीड होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं आटा, यानी कि गेहूं आटा, ये अगर हम किसी से परचेज करते हैं, ये हर किसी की नीड होती है सर। गेहूं को वो परचेज करते हैं, गेहूं पिसाने जाते हैं, आटा बनता है, आटा से वो रोटी बनाते हैं, खाते हैं। हर किसी की नीड है, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो, हर किसी की नीड होती है रोटी। रोटी, कपड़ा, मकान। हालांकि मकान पर GST है, कपड़ों पर भी GST है, लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं रोटी की। तो अगर आप आटा नॉमिनल किसी शॉप से परचेस करते हैं ओपन में, कि आपने सर 10 किलो आटा लिया, 15 किलो आटा लिया, 20 किलो, इस तरह से अगर आप आटा परचेज करते हैं तो वो एग्जेम्प्टेड, वो पर्सन आपसे GST कलेक्ट नहीं करेगा, चाहे उसका टर्नओवर 40 लाख से ऊपर का भी क्यों नहीं हो जाए, फिर भी आपसे GST कलेक्ट नहीं करेगा। क्योंकि गवर्नमेंट को मालूम है कि सर ये चीज जो है ना हर किसी की नीड है, आटा, दाल, राइस, ये हर किसी की नीड है सर। अगर हम इस पर भी टैक्स लेंगे तो सर ये तो हाहाकार मच जाएगा। इसलिए गवर्नमेंट क्या करती है, कुछ नोटिफिकेशन के थ्रू, ऐसे सभी पहले से ही नहीं एग्जेम्प्टेड होती है, गवर्नमेंट क्या करती है उसको नोटिफाई करती है, सर्कुलर निकालती है कि उसके अंदर सर इस नोटिफिकेशन के थ्रू, सर्कुलर के थ्रू ये ये चीजें अभी तक एग्जेम्प्टेड है। अब गवर्नमेंट को लगा कि नहीं सर आप इसको एग्जेम्प्टेड करने से मतलब नहीं है, कुछ ज्यादा ही हो गया, अब इस पर टैक्स लाना है। तो फिर गवर्नमेंट इसका सर्कुलेशन लाती है, इसका नोटिफिकेशन लाती है और फिर वो जो भी एग्जेम्प्टेड गुड्स होते हैं उस पर भी गवर्नमेंट GST चार्ज कर सकती है।
ये सब चीजें होती है। हम Practical course की बात कर रहे हैं। अब Practical course के अंदर हमको तो सिर्फ ये देखना है कि सर कौन-कौन सी चीजें एग्जाम्प्टेड है, कौन-कौन सी चीजें टैक्सेबल है। टैक्सेबल की कैटेगरी हमने देख ली थी कि अगर आप कोई भी गुड्स एंड सर्विस की सप्लाई करते हो वो सभी टैक्सेबल है। Exemption के अंदर जो भी लिस्ट आपको यहाँ पर हम दिखाएंगे, जो भी हम इस लेक्चर्स के अंदर कवर करेंगे, वो चीजें आपकी एग्जेम्प्टेड होंगी। अब यहाँ पर सर बात करते हैं exemption की बहुत सी लंबी लिस्ट है कि सर ये आप दोगे तो एग्जेम्प्टेड है, ये आप दोगे तो एग्जेम्प्टेड है। आप मुझे बताइए कि आप कौन सा कोर्स कर रहे हो? ऑब्वियसली सर आप Tax Consultant या फिर GST एक्सपर्ट या फिर जो भी आपने कोर्स सेलेक्ट किया हुआ है वो आप कर रहे हैं, और वो भी आप Practical बेस्ड कोर्स कर रहे हैं। यानी कि सर इसका उसको देख के उसकी पूरी लिस्ट जानकर आपको सिर्फ कहीं पर एग्जाम देना है क्या? आंसर इज नो, आपको एग्जाम्स नहीं देना है। तो कुछ कुछ इंपॉर्टेंस जो हमारे Practical लाइफ के अंदर काम आती है, जहां पर हम वर्क करते हैं, वो वो चीजें आज हम यहां पर इस लेक्चर्स के अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। एक exemption आती है कि सर गवर्नमेंट जो भी सर्विस देती है वो exemption की कैटेगरी में आती है कि गवर्नमेंट अगर इस, इस टाइप की अगर कोई भी सर्विस देगी तो वो एग्जेम्प्टेड होगी। अब सर वो जान के आपको क्या करना है, क्योंकि आपको कोई गवर्नमेंट के जॉब में आप अकाउंटिंग तो कर नहीं रहे हो कि जहां पर आप गवर्नमेंट ऐसे देगी टैक्स कलेक्ट नहीं करेगी। तो यहां पर हम बात करें कि हमारे लायक, लायक जो काम होता है, यानी हमारे जो काम की चीजें आने वाली है, हमारे जो काम के आएंगे वो हम इस लेक्चर्स में कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, ये प्रैक्टिकली बहुत ही कम काम आएगा, लेकिन नॉलेज की जरूरत हर किसी को पड़ती है। सबसे पहले बात करते हैं introduction. When a supply of goods and service falls within the purview of charging section, such supply is chargeable to tax. अगर कोई चार्जिंग सेक्शन के थ्रू है तो उस पर क्या होगा सर? GST चार्ज होगा। However, for determining the liability to pay the tax, one need to further check whether such supply of goods or service is exempted from tax. कुछ कुछ सर्विसेज क्या होती है सर? गुड्स, गुड्स और सर्विसेज क्या होती है? Exempt from tax. Exempt supply has been defined as supply of any goods or service or both with attract nil rate of tax or which may be wholly exempt from tax include non-taxable supply. Ultimately sir exempted exemption from GST का मतलब होता है कि सर उस प्रोडक्ट के ऊपर आपको कोई भी टैक्स चार्ज नहीं करना है। Exemption यानी कि उसके ऊपर आपको इनकम टैक्स अगर आपने पढ़ा होगा तो उसमें आपने देखा होगा आपको क्या-क्या exemption मिलते हैं सेल चैप्टर्स के अंदर, हाउस प्रॉपर्टी के अंदर, पीजीबीपी के अंदर क्या-क्या exemption मिलते हैं वो हमने देखे थे। इसी तरह से exemption from GST यानी कि इस पर आपको GST चार्ज नहीं करना। Non taxable supply means a supply of goods or service or both which is not leviable to tax under CGST Act, under the IGST Act. A GST supply not leviable tax also included within the purview of exempted supply. Ultimately कहने का मतलब सर ये है कि अगर आप सामने वाले पर्सन को गुड्स या फिर कोई भी सर्विस दे रहे हो, आप उनसे टैक्स चार्ज नहीं करोगे, that's called exemption from GST.
Supplies not leviable to tax are alcoholic liquor for human consumption, specified petroleum product namely petroleum crude, high diesel speed, motor speed, natural gas and aviation turbine fuel. Sir ये क्या है? ये चीजें हैं ना, ये पूरे GST के दायरे से बाहर ही है। ये क्या है? ये GST के दायरे से बाहर है, यानी कि अभी GST में इंक्लूड ही नहीं है। उसके ऊपर आज भी वेट लगता है। अगर आप पेट्रोल की बात करें, अगर आप लीकर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन की बात करें, तो आज भी उस पर वेट लगता है। अब सर आप सोच रहे होंगे कि लीकर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन और दूसरा कौन सा लीकर आता है? दूसरा लीकर आता है जो आपकी मेडिसिन में यूज होता है। जो शेर के रिलेटेड जो बीमारियां होती है उसमें ड्रग्स मिलाया जाता है, जिसको बोलते हैं ना कि खांसी होती है या फिर अगर आपको बुखार होता है तो उसको पीने से आपको नींद आने लगती है। वो नींद क्यों आती है? अगर किसी को कोई मेंटली कोई प्रॉब्लम्स होती है तो वो मेडिसिन खाता है, उसको नींद आती है। जैसे कोई जिसको नींद नहीं आती है उसको नींद की मेडिसिन दी जाती है, उसको नींद आती है। क्या रीजन है इसके पीछे? से आपको वहां पर क्या है, ऐसे लीकर मिलाया जाता है ताकि वजह से उसके ऊपर ड्रग्स होता है इस तरह का, जिससे उसको नींद आए। तो वहां पर अगर वो अप्लाई, अप्लाई हो रहा है, यानी कि वहां पर है, तो वो टैक्सेबल है। लेकिन जो लोग इंसान, जिसको हम क्या बोले, इंसान तो नहीं बोल सकते अल्टीमेटली, जो भी आपको बोलना है आप बोले, एक्चुअली ऐसा लिकर नहीं यूज करना चाहिए, जिससे क्या होता है कि हम राजपूत हैं, आपको थोड़ी सी बात बताते थे, हम राजपूत हैं, नॉर्मली बोलते हैं कि सर दारू पीने में राजपूतों के राजघराने चले गए। तो आप इस बात से थोड़ा सा सहमत हो कि दारू पीना यानी कि लीकर का कंजम्पशन करना हमारे जैसे प्रोफेशंस के लोगों का काम नहीं है। हम एक Tax Consultant है, हमारे ऊपर सरस्वती माँ का आशीर्वाद है कि टैलेंटेड है हम, और टैलेंटेड होने के बाद भी तो हम लोगों को सर्विस दे रहे हैं, लोगों को गाइड कर रहे हैं और लोगों को काम करके दे रहे हैं, और फिर आप ऊपर से इस तरह से लीकर को कंज्यूम करके अपने माइंड को आप डिस्टर्ब करोगे, ऐसा नहीं तो आपको नहीं करना। अगर आप कर भी रहे हो तो थोड़ा सा आप इसको अवॉइड करें, छोड़ दें, जिससे फैमिली के अंदर झगड़े ये जो कुछ भी होते हैं ये अधिकतर लीकर की वजह से होता है। ठीक है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट, ये आज पेट्रोल भी ओनली फॉर, अ, अभी वेट में है, उस पर भी आज वेट लगता है। ठीक है, natural gas, aviation turbine fuel. Goods exempt from tax. अब सर यहां पर बात करते हैं कौन कौन से गुड्स है जो कि एग्जेम्प्टेड है टैक्स से। नॉर्मली जो डेली रूटीन के जो काम की चीजें आती है जो अनपैक होती है, ये भी आप मान के चलिए सर, अनपैक, अनपैक का मतलब अगर किसी को पैक करके दिया जाए, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं आटा, आटा अगर अपन लाओगे किसी भी शॉप से एग्जेम्प्टेड है, लेकिन अगर आप किसी भी कंपनी, जैसे नॉर्मली आशीर्वाद चलता है, बहुत सारे लोग खाते हैं आशीर्वाद, वो आशीर्वाद का आटा लेके आओगे, वो पैक है, ब्रांड है एक, और ब्रांड के थ्रू आपको सेल्स किया जा रहा है, तो सर उस पर GST लगेगा 5% के हिसाब से, I hope 5%। ठीक है, A list of items has been notified under section 11 subsection 1 of CGST Act 2017, section 6 subsection 1 of IGST Act 2017. These items have been exempted from of the tax under every items used for common man have been included in the list of exemption item such unbranded atta. Unbranded atta. जैसे आशीर्वाद क्या है सर, एक ब्रांड है, वो ब्रांडेड आटा अगर आप परचेस करोगे टैक्स लगेगा, लेकिन अगर आप ओपन परचेस करोगे, अनब्रांडेड करोगे, टैक्स नहीं लगेगा। मैदा, बेसन, unpacked food grain, milk, egg, curd, lassi, fresh vegetables are among the items exempt from GST. Some of the example of the goods exempted list have been provided. ये जो नॉर्मल, जो हमारे डेली रूटीन्स खाने पीने की जो चीजें होती है, उस पर आज भी टैक्स नहीं लगता है, एग्जेम्प्टेड। क्लियर हो रहा है? List of service exempt from tax. अब बात करते हैं कि सर ऐसी कौन-कौन सी सर्विसेज है जो कि exemption है। सबसे पहले आती है सर्विसेज प्रोवाइड बाय चैरिटेबल और रिलीजियस ट्रस्ट। चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन का नाम आपने जरूर सुना होगा, यानी कि ट्रस्ट का नाम आपने जरूर सुना होगा। अब ये ट्रस्ट है क्या चीज सर, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन होता क्या? लोग चैरिटी करते हैं। क्या करते हैं सर? चैरिटी करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बता दें, हम जा रहे थे रोड पे, कार से जा रहे थे और रात को हमको पता चला कि अभी बहुत ठंड पड़ रही है और जो लोग रोड के किनारे सो रहे हैं उनको बहुत ठंड लग रही है, उनके पास में ओढ़ने के लिए कंबल नहीं है। हमने डिसाइड किया अगले दिन कि यार इनको हमको कंबल देने की ज़रूरत पड़ेगी, तो इनको एक काम करते हैं कि 50 कंबल हमने परचेस कर लिए शॉप से और इन सभी की जो भी लोग सो रहे थे उनको हमने ओढ़ा के आ गए। अब उसने आगे क्या किया, वो कंबल बेच के 200 रुपये कमा लिया, 200 रुपये का पौवा पी के आ गए, एक्स वाई जेड, वो उसका लुकआउट था, हमारा लुकआउट नहीं था। हमने 50 कंबल उनको डोनेट कर दिए, एक एक को हमने दे दिए, वो उसको यूज कर रहे हैं, एक्स वाई जेड। ये क्या किया सर हमने? ये चैरिटी किया। क्या किया? चैरिटी। अब क्या इतनी चैरिटी करने से अगर हम कोई भी सर्विस अगर दे दें, अब ये हम साथ में हम क्या दे रहे हैं? एजुकेशनल सर्विस दे रहे हैं, हम आपको पढ़ा रहे हैं। अब ये जो एजुकेशनल सर्विस दे रहे हैं क्या ये एग्जेम्प्टेड होगी, यानी कि हम चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन में आएंगे या नहीं आएंगे? तो चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन के अंदर सब वही पर्सन्स आता है जो income tax act section 12AA और 12AB के अंदर रजिस्टर्ड होता है।
जो उसके अंदर अगर आप चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन ओपन करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको सेक्शन 12 ए ए 12 ए बी के अंदर आपको रजिस्टर्ड कराना होगा कि हाँ आप चैरिटी दे रहे हैं, इस इस टाइप की चैरिटी दे रहे हैं, आप ये काम करने वाले हैं, इस टाइप का काम करने वाले हैं, लोगों से फिर आप डोनेशन भी लेंगे, एक्स वाई जेड जो भी आपको काम करना आप करेंगे, लेकिन उसका आप रजिस्टर्ड होने चाहिए। अगर आप रजिस्टर्ड हैं और आप सर्विस दे रहे हैं तो ही आपकी वो सर्विस एग्जेम्प्टेड की कैटेगरी में आएगी, अदरवाइज आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। By way of charitable activities, thus order to claim exemption under entry 1 following two condition must be satisfied. Sir अगर आपको जो भी सर्विस आप प्रोवाइड कर रहे हैं उसका अगर आपको exemption चाहिए ना तो दो कंडीशंस आपकी सेटिस्फाइड होनी चाहिए। सबसे पहले the entity should be registered under section 12 A A 12 A B of the income tax act 1961। सबसे पहले तो वो उसमें रजिस्टर्ड होना चाहिए। The entity must carry out one और more the specified charitable activities. और वो जो, अ, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन है जिसने सेक्शन 12 ए ए और 12 ए बी के अंदर रजिस्टर तो करा दिया, लेकिन वो एक कोई भी charitable specified charitable institution activities वो कर रहा होगा तो ये सर आपको उसका डोनेशन मिलेगा। अगर आपने, अ, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन खोल दिया और सेक्शन 12 ए ए 12 ए बी के अंदर आपने रजिस्ट्रेशन करा दिया झूठ मोड़ के, और आप दे रहे हो सर एजुकेशनल सर्विस और धड़ाधड़ साल के करोड़ रुपए कमा रहे हो, गवर्नमेंट आपसे टैक्स लेगी साहब, भी एग्जेम्प्टेड नहीं है। एग्जेम्प्टेड क्या है सर, आप चैरिटेबल एक्टिविटीज आपकी होनी चाहिए, जहां पर चैरिटी आना चाहिए वो आता है सर चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन। चलो समझते हैं उसको। सबसे पहले बात करते हैं public health by way of public health. Public health का मतलब लोगों को आप सर्विस दे रहे हो किस टाइप की, केयर और counselling of terminally ill persons और person with several present mental disability. Sir अगर आपको कोई इल पर्सन है उसको आप, अ, हेल्थ सर्विस दे रहे हो। Person affected with H I V and AIDS, जो एच आई वी एड्स से जो अफेक्टेड है उनको आप सर्विस दे रहे हो, हेल्थ सर्विस दे रहे हो। Person addicted to dependence forming substances narcotic drugs और अल्कोहल, अभी अभी बात की थी हमने, ये बोल रहे हैं कि अगर कोई सर अल्कोहल से एडिक्टेड पर्सन है जिसके अल्कोहल छूट नहीं रही, अगर उसको अल्कोहल छुड़ाने के लिए अगर आप कोई भी सर्विस देते हो इस टाइप से, वो सर्विस भी आपकी एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में आती है। देखो ऐसे भी लोग चैरिटी करते हैं, और जो लोग बेवकूफ कमाते हैं तो 200 रुपया नहीं आना, 300 रुपये की दारू पी के आ जाते हैं। बहुत गलत बात है सर, अगर कर रहे हो तो छोड़ देना। पब्लिक अवेयरनेस ऑफ, यहां तो हम बात कर रहे थे केयर और काउंसलिंग अगर आप कर रहे हैं उनका, यानी कि ये जो जितने भी हॉस्पिटल्स होते हैं, हॉस्पिटल सर सेक्शन 12 ए ए 12 ए बी के अंदर रजिस्टर्ड होते हैं, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन के अंदर आते हैं, जो भी हॉस्पिटल्स होते हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया होता है, वो अगर इस टाइप की अगर कोई भी सर्विस देते हैं वो सर्विस एग्जेम्प्टेड होती है, जिस पर GST चार्ज नहीं होता।
पब्लिक अवेयरनेस, प्रिवेंटिव हेल्थ, अगर आप सर चेक करवाओ, बोलते हैं ना कि सर आपको रेगुलर आपकी बॉडी को चेकअप करना चाहिए। फैमिली प्लानिंग, फैमिली प्लानिंग के लिए preventing of H I V infection, H I V infection, H I V ना हो उसके लिए कुछ अवेयरनेस पब्लिकली अगर आप फैला रहे हो, इस टाइप का अगर कोई काम आप कर रहे हो तो वो सब कुछ एग्जेम्प्टेड है, गवर्नमेंट आपसे कोई भी टैक्स चार्ज नहीं करेगी। हमारे इंडिया के लोग हैं ना सर, बहुत खतरनाक लोग हैं। लोग हेल्थ चेकअप इसलिए नहीं करवाते हैं कि उनको ऐसा लगा है कि सर इसके अंदर कहीं बीमारी नहीं निकल जाए, पहली कंडीशन तो ये। दूसरा आती है सर अगर हेल्थ चेकअप करा लिया और बीमारी नहीं निकली तो पैसा वेस्ट चला जाएगा। इसे दो रीजंस की वजह से आजकल के लोग हेल्थ चेकअप नहीं कराते। लेकिन नॉर्मली आपको साल के अंदर दो बार हेल्थ चेकअप आपको जरूर करवाना चाहिए। नॉर्मली डॉक्टर के पास जाएं, ब्लड और यूरिन का टेस्ट करा लें, उसमें अगर आपका कोई भी ऊंचे नीचे होगा आपको शो हो जाएगा। अदरवाइज अगर आपको कोई ज़्यादा इलनेस हुई और फिर आप डॉक्टर के पास में गए, फिर उसमें बहुत सारे आपके, अ, टेस्टेज लिखे, वो आपने टेस्ट करवाए, ये किया, वो रिपीट करवाए, फिर आप बेड रेस्ट पे चले गए, एक्स वाई जेड, बहुत सारी सिचुएशन हो सकती है। इससे बेटर ये है कि थोड़ा सा पैसा जाएगा, लेकिन जिस तरह से आप अपनी गाड़ी की सर्विसिंग कराते हो, जिस तरह से आप अपनी कार की सर्विसिंग कराते हो, कोई प्रोडक्ट आप अपने घर में लाते हो तो उसका कितना केयर करते हो आप, इसी तरह से ये भगवान के द्वारा ये जो दी गई आपकी बॉडी है, इस बॉडी का भी आपको केयर करना चाहिए, उसका सिस्टम का आपको ध्यान रखना चाहिए। सिस्टम मांगता है पानी और आप पीते हो दारू, सिस्टम मांगता है सिंपल कुछ खाने, आप खाते हो गुटखा। यानी कि अगर कार की कार वाली गाड़ी जो होती है उसमें डीजल डाल दे, उसमें केरोसिन डाल दे तो क्या होता है, उसका इंजन क्या हो जाता है। इसी तरह से सेम टू सेम हमारी चीज़ें भी हैं। इसलिए आप क्या करें, साथ में पब्लिक अवेयरनेस भी करें और खुद का भी ध्यान रखें, अपने फैमिली का ध्यान रखें, time to time health checkup आप जरूर कराते रहें, ठीक है। चलो, एडवांसमेंट ऑफ रिलीजियन, स्पिरिचुअलिटी और योगा। सर अगर आपको रिलीजियन से रिलेटेड काम करते हो, स्पिरिचुअलिटी रिलेटेड काम करते हो और योगा कराते हो, वो योगा पूरी तरह से एग्जेम्प्टेड है, क्योंकि गवर्नमेंट ये मानती है कि सर अगर आपको किसी को योगा करा रहे हो ना तो बहुत अच्छा काम कर रहे हो। लोगों को पता सब कुछ रहता है कि सुबह वॉकिंग करनी चाहिए, सुबह जल्दी उठना चाहिए, सूर्य भगवान के उठने से पहले उठना चाहिए। ऐसे कोट्स बहुत सारे आप अपने इंस्टा पे और फेसबुक पे या किसी के स्टेटस पर देखते होंगे कि सुबह जल्दी उठना चाहिए और सुबह एक्सरसाइज जॉगिंग करना चाहिए और मेडिटेशन करना चाहिए। इससे क्या होता है, तरोताज़ा रहते हैं, दो साल पाँच साल तक आप ज़्यादा जीते हैं, एक्स वाई जेड। लोगों को मालूम सब रहता है लेकिन करता कोई नहीं है।
मालूम है सब कि सही मेहनत करने से, सही डायरेक्शन में अगर मेहनत करें और बिना टाइम वेस्ट किए एक ही चीज़ के ऊपर लगे रहे तो पैसा आना ही आना है। मालूम सब है लेकिन करते नहीं है, आपको करना है। जो लोग अगर ऐसा कराते हैं गवर्नमेंट उनको एग्जेम्प्ट कर देती है कि आप बहुत ही पुण्य का काम कर रहे हो। अगर आप किसी को योगा करा रहे हो, रिलीजियंस के रिलेटेड कुछ चीज़ें आप बता रहे हो, स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड अगर आप कोई ज्ञान नॉलेज दे रहे हो उनको, तो वो नॉलेज पूरी तरह से एग्जेम्प्टेड है। बाबा रामदेव आज योगा गुरु के नाम से जाना जाता है, पूरे इंडिया के नहीं पूरे विश्व में बहुत ही जाना माना प्रसिद्ध है योग गुरु बाबा रामदेव। बाबा रामदेव उससे जो भी योगा से जो भी पैसा कमाते हैं, योगा तो पूरी तरह से एग्जेम्प्टेड है, लेकिन योगा से जो पैसा कमाया वो उन्होंने, योगा से जो पैसा कमाया वो उन्होंने इन्वेस्ट किया किसी पे, और उस इन्वेस्ट करने से जो भी इनकम होती है वो फिर से अगर योगा पे लगाते हैं वो पूरी तरह से एग्जेम्प्टेड होती है, उस पर कोई भी टैक्स नहीं होता है। तो योगा, स्पिरिचुअलिटी और रिलीजियन रिलेटेड सर्विस अगर आप कोई भी देते हैं वो पूरी तरह से एग्जेम्प्टेड है। Advancement of educational programme, skill development, अगर आप कोई एजुकेशनल या स्किल डेवलपमेंट का कोई कोर्स कराते हैं, कोई एजुकेशन अगर आप प्रोवाइड करते हैं, किसको? अबेंडन, ऑर्फेन और होमलेस चिल्ड्रन। सर जो जिसके माँ बाप उसको छोड़ के चले गए या फिर जिसके माँ बाप भगवान को प्यारे हो गए, जो घर से बिल्कुल होमलेस हो गए, ऐसे स्टूडेंट्स को, ऐसे बच्चों को अगर आप पढ़ाते हो तो वो एग्जेम्प्टेड है, कोई टैक्स नहीं लगता है। फिजिकली और मेंटली अब्यूज और ट्रॉमेटाइज्ड पर्सन, ऐसे लोगों को जो फिजिकली या मेंटली थोड़े से एब्सेंट है, ऐसे लोगों को अगर आप थोड़ा सा देते हो। प्रिजनर्स, प्रिजनर्स का मतलब होता है कैदी। कैदी को अगर आप कोई नॉलेज दे रहे हो, उनको थोड़ा सा सही राह पे आप लेके आ रहे हो कि उसने जो मिस्टेक की है प्रीवियस में उसको भूल के अब आने वाले लाइफ को अच्छी तरह से एंजॉय करें छूटने के बाद, बेल पे जाने के बाद या जो भी होगा, तो वो भी आपका एग्जेम्प्टेड है। Person over the age of 65 years in rural area, अगर कोई 65 साल से ऊपर के जो रूरल एरिया में रहते हैं, ऐसे सीनियर सिटीजन पर्सन्स को अगर आप कोई भी किसी भी चीज़ का स्किल सिखाते हैं, कोई एजुकेशंस देते हैं, वो एजुकेशंस एग्जेम्प्टेड है। क्लियर हो गया आपको यहाँ तक? प्रिजर्वेशन ऑफ इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट के रिलेटेड अगर आप कुछ करते हैं, जैसे water shed, forest, wild life के रिलेटेड अगर आप कोई भी काम करते हो, एग्जेम्प्टेड है। Hot hostel accommodation provided by provided by trust, sir अगर कोई हॉस्टल अकोमोडेशन दिया जाता है ट्रस्ट के द्वारा वो टैक्सेबल है। Hostel accommodation service provided by trust to student not fall within the ambit of charitable activities, वो चैरिटेबल एक्टिविटीज में नहीं आता है, टैक्सेबल है। Arranging yoga meditation camp by charitable trust, सर अगर आप कोई इस तरह से योगा कराते हो, मेडिटेशन कैंप लगाते हो और मेडिटेशन कैंप लगाने से आपको जो भी पैसा आता है वो पैसा पूरी तरह से एग्जेम्प्टेड है। As discussed above, service provided by entity registered under section 12AA, 12AB of Income Tax Act 1961 by way of advancement of religion, spirituality, yoga are exempt. Such activities are covered in the definition of charitable activities. Fee or consideration charges in any other form the participant for participating in the religious yoga meditation program can meet advancement of religious spirit shall be exempted. Sir अगर आप कोई भी मेडिटेशन कैंप लगाते हो, योगा कैंप लगाते हो और उस योगा कैंप लगाने पर आप जो भी कुछ पेमेंट रिसीव करते हो, सो थोड़ा बहुत रजिस्ट्रेशन फीस आप जो रिसीव करते हो ना, पूरी तरह से एग्जेम्प्टेड है। Residential program or camp where the fees charges include cost of lodging, boarding shall also be exempt as long as the primary predominant activity objective purpose of such residential program campus. चलो ये बोल रहे हैं कि सर आप योगा दे रहे हो, योगा, स्पिरिचुअलिटी योगा, ये सब कुछ आप कर रहे हो और साथ साथ में अगर आप कुछ और भी सर्विस उसको दे रहे हो, लेकिन आपकी प्राइमरी सर्विस क्या है? प्राइमरी सर्विस आपकी योगा की है, प्राइमरी सर्विस आपकी मेडिटेशन की है, और अगर आप साथ में अगर और, और भी सर्विस अगर कोई दे रहे हो ना, उनको खाने का दे रहे हो, पीने का दे रहे हो, ये सब चीजें दे रहे हो ना, तो वो एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में आएगी। हाउएवर, अब ध्यान से समझना, if charitable or religious trust merely or primarily provide accommodation of service or service food drink against consideration in form of including donation, such activities will be taxable. Sir अगर आपने प्राइमरी काम उनको फूड और ड्रिंक देना हो गया, यानी कि इस तरह से अगर आपने काम कर दिया और वहां से लोगों से डोनेशन लेना शुरू किया, तो ये फिर एग्जेम्प्टेड नहीं होगा, टैक्सेबल होगा। Activities holding fitness camp classes as the aerobics, dance, music will be taxable. अगर आप साथ में ये भी लगा रहे हो कि हम उसको डांस भी सिखाएंगे, हम उनको म्यूजिक सिखाएंगे, हम एरोबिक्स उनको सिखाएंगे, अगर इस तरह की वगैरह सब सर्विस दे रहे हैं, प्राइमरी अगर आपका ये हो जाता है, योगा आपका साइड में रह जाता है, तो फिर ये टैक्सेबल कैटेगरी में आ जाएगा। ओके, चलिए आगे बात करते हैं हम ट्रेनिंग और coaching in arts, culture, sports. Sir अगर आप कोई recreational activities relating to arts, culture by individual ये प्रोवाइड कर रहे हैं, sport by charitable entities registered under section 12AA, 12AB of the income tax act are exempt from tax. जो इस तरह का रजिस्टर है, अगर वो कोई भी सर्विस दे रहा है तो वो क्या है सर, एग्जेम्प्टेड है। चलो अब बात करते हैं सर, ये तो हमारा था इंस्टीट्यूशन है, यानी कि चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन जो लोग इस तरह की सर्विस प्रोवाइड करते हैं। अब बात करते हैं sir agriculture service. Agriculture service का मतलब क्या होता है सर, जो भी एग्रीकल्चर फार्मर जो होते हैं ना, फार्मर जो फार्मिंग करते हैं ना, वहां से जो कुछ भी इनकम जनरेट करते हैं वो पूरी तरह से एग्जेम्प्टेड, उस पर कोई भी टैक्स नहीं है।
सबसे पहले जो बात करते हैं loading, unloading, packing, storage, warehouse of rice exempt. Sir अगर आपने कोई भी राइस आता है, पेड़ी आती है, पेड़ी को फिर उसको कन्वर्ट करके राइस में बनाया जाता है। Paddy is the part of agriculture but rice is the no part of agriculture, लेकिन फिर भी राइस को उन्होंने एग्रीकल्चर के लिए हुआ है, एग्जेम्प्टेड है। Warehousing of minor forest produce, service by storage, warehousing cereal, pulses, fruit, nuts, vegetable, ये इसको वेयर हाउस करने के लिए जो खर्चा देते हैं, income आती है। फुमिगेशन वेयर हाउस एग्रीकल्चर प्रोड्यूस और, uh, artificial insemination of livestock other than horse, मतलब ये होता है कि कृत्रिम गर्भाधान कराना, कृत्रिम गर्भाधान जो कराता है वो क्या होता है, artificial inseminating other than horses, horses को छोड़ के। तो ये सर क्या है, जितनी भी एग्रीकल्चर रिलेटेड जितनी भी सर्विस होती है ना वो पूरी तरह से एग्जेम्प्टेड है। जितनी भी एग्रीकल्चर रिलेटेड जो भी सर्विस है जो प्राइमरी मार्केट में जाती है, यानी कि किसान अपने खेत से उगा के जो प्राइमरी मार्केट में देता है, फिर प्राइमरी मार्केट से सेकेंडरी मार्केट में जो चीजें जाती है, यानी हम ये बोल सकते हैं होलसेलर से अगर रिटेलर के पास में जो जाती है वो टैक्सेबल हो जाती है, लेकिन डायरेक्ट अगर फार्मर से किसी प्राइमरी मार्केट में होलसेलर के पास में जाती है ना वो एग्जेम्प्टेड होती है। ठीक, चलो अब बात करते हैं सर एजुकेशनल सर्विस। आप सर हमसे एजुकेशन ले रहे हो लेकिन हमको उस पर अठारह परसेंट GST पे करना पड़ता है। हमने आपसे जो भी कोर्स की प्राइस ली, फॉर एग्जाम्पल हमने आपके, आपसे कोर्स की प्राइस, प्राइस ली सर टेन थाउजेंड, ठीक है, आपसे कोर्स की प्राइस ली सर टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड इंटू अट्ठारह डिवाइडेड बाय एक सौ अट्ठारह, यानी कि इसमें अट्ठारह परसेंट GST इंक्लूड है। तो कितना हमको गवर्नमेंट को देना पड़ेगा और कितना हमारे पास में रहेगा ये हम आपको क्लियर कर देते हैं। जैसे ten thousand into one eight divided by one one eight, पंद्रह सौ पच्चीस, कितना आता है सर, पंद्रह सौ पच्चीस। ये टैक्स गवर्नमेंट के पास में जाएगा, यानी कि गवर्नमेंट पंद्रह सौ पच्चीस रुपये आपसे चार्ज कर रही है, हमारा क्या जा रहा है, हमने तो आपसे लिया और गवर्नमेंट को दिया। अब बोलती है sir education service is exempted, तो सर आप भी तो एजुकेशन दे रहे हो ना, तो आप एग्जेम्प्टेड क्यों नहीं है सर, आपके ऊपर टैक्स क्यों नहीं लग, क्यों लग रहा है? Private educational institute always taxable, ये बात मान। अगर आप सी ए, सी एस, सी एम ए की क्लासेस ले रहे हो, आप किसी भी आई आई टी जेई की क्लासेस ले रहे हो, ये जैसे भी ये जितनी भी क्लासेस होती है ना, ये सभी क्लासेस टैक्सेबल होती हैं। अठारह परसेंट के हिसाब से सर्विस चार्ज के रूप में लगता है, अट्ठारह परसेंट GST के हिसाब से आपको GST पे करना होता है। एक लाख रुपए की अगर कोर्स की फीस है तो आपको एक लाख अट्ठारह हजार रुपये पे करना है, यानी कि अट्ठारह हजार रुपये आपको GST पे। तो ये जो एजुकेशन की बात कर रहे हैं ना, ये स्कूल और कॉलेजेस के एजुकेशन की बात कर रहे हैं।
किसकी बात कर रहे हैं? स्कूल और कॉलेजेस। स्कूल अगर ट्वेल्थ तक का स्कूल है, प्राइमरी या फिर अदर पर्सन्स को पढ़ाता है, या फिर कोई कॉलेज है जो कॉलेज इंस्टीट्यूट के अंदर रजिस्टर्ड एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के अंदर, वो एग्जेम्प्टेड है। Service provided by educational institution to students, faculty and staff, way of conduct entrance examination against consideration form interest fee are exempt from tax. Sir अगर कोई इंटरेस्ट एग्जाम होता है और इंटरेस्ट एग्जाम के लिए इंटरेस्ट फीस ली जाती है, वो इंटरेस्ट फीस भी पूरी तरह से एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में आती है। सबसे पहले बात करते हैं service provided by educational institution to its students, faculty और staff is exempt. By way of conduct of entrance examination against consideration form of entrance fee is exempt. ठीक है। Service provided to an educational institution providing service by way of preschool education, education up to higher secondary school or equivalent by way of. अब यहां पर हम बात कर रहे हैं, दो चीजें आती है। एक चीज आती है कि सर अगर कोई एजुकेशनल सर्विस किसी और पर्सन को प्रोवाइड की जा रही है, दूसरा आता है कि ये जो सर्विस स्कूल जैसे है, स्कूल को अगर कोई और सर्विस दे रहा है वो क्या होगी? ये बोलते हैं ट्रांसपोर्टेशन ऑफ स्टूडेंट्स, फैकल्टी और स्टाफ। अगर आपने ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी अगर आपने किसी अदर पर्सन से ले रखी है तो वो एग्जेम्प्टेड है, आप पर टैक्स नहीं लगेगा। कैटरिंग इंक्लूडिंग यानी mid day meal scheme sponsor by central government, state government, union territory, UT. Sir अगर आप अपने बच्चों के लिए खाने पीने की चीजें बनाने के लिए अगर आपको कैटरिंग हायर कर रहे हैं वो भी एग्जेम्प्टेड है। Security cleaning housekeeping service perform by education institute, this is the exempted. Security cleaning housekeeping के जो भी सर्विस आप ले रहे हो वो भी एग्जेम्प्टेड, यानी सामने वाला पर्सन भी आपसे टैक्स चार्ज नहीं करेगा। Service provided to an education institute by way of service related to admission, conduct examination by such AI examination. Supply of online education general periodical, exemption only applicable. Simple है सर, एग्जामिनेशन के लिए अगर आप कोई भी फीस पे करते हैं तो वो भी एग्जेम्प्टेड। एजुकेशनल कोई भी चार्जेस अगर आप ले रहे हैं तो वो भी एग्जेम्प्टेड है। Renting of residential dwelling boarding, sir अगर आप कोई भी रेंटिंग के लिए कोई भी इस तरह से कोई हॉल अगर किसी को देते हो तो exempted. Modular employable skill course अगर आप कराते हो एग्जेम्प्टेड है। Service provided by institute of management IIM की बात कर रहे हैं, जो भी कोर्सेज है अगर वो एक या दो साल के कोर्सेज है वो एग्जेम्प्टेड है। Education part of curriculum obtaining qualification recognise by Indian law, Indian law के द्वारा अगर आपका कोई भी है तो वो एग्जेम्प्टेड है। इंडियन लॉ के बाहर अगर आप कुछ भी करा रहे हो तो टैक्सेबल, फॉरेन में जाकर करा दो फिर तो। Short stay by different person and furnish flat. Short stay, short stay का मतलब होता है कि कुछ टाइम के लिए अगर आप किसी को रहने के लिए आपके पास में हॉस्टल ऐसा कुछ भी है, रहने के लिए अगर आप जगह दे रहे हो तो टैक्सेबल है। प्राइवेट ट्यूशन आ गया सर, KSR Academy.
Private tuition taxable. Fees receive from prospective employer to campus interview, अगर कोई भी कंपनी अगर आपका कैंपस इंटरव्यू करती है और कुछ पेमेंट पाती है तो वो टैक्सेबल है। Renting of immovable property higher education secondary school taxable. Renting immovable property commercial coaching centre taxable. Outdoor catering service provided by education institution running approved vocation courses. Vocation courses का मतलब होता है कि गर्मी में छुट्टियां पड़ी, गर्मी में छुट्टियां पड़ी और उन्होंने कोर्सेज दिए, वो कोर्सेज क्या हो जाएंगे सर आपके टैक्सेबल। और साथ में अगर आपको कोई आउटडोर कैटरिंग भी सर्विस दे रहे हो वहां पे तो वो भी टैक्सेबल होगी। ठीक है सर, तो ये था कुछ एजुकेशनल के रिलेटेड सर्विस, कुछ चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन के रिलेटेड सर्विसेज और कुछ थी सर आपके एग्रीकल्चर्स और चैरिटेबल इंस्टीट्यूट और एजुकेशनल्स। ठीक है, इतना नॉलेज आपके exemption from GST के चैप्टर्स के लिए सफिशियंट है। तो इतना ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है कि सर ये सब क्या चीजें होती हैं क्या नहीं है, कई एग्जाम्स आपको नहीं देना, आपको तो बस ये है कि ये, ये अगर यहाँ पर अगर आप जॉब कर रहे हो, किसी कॉलेज में अगर आप जॉब कर रहे हो, किसी स्कूल में अगर आप जॉब कर रहे हो, तो वहां पर आपको टैक्स चार्ज नहीं करना है, GST बिल्कुल नहीं है। बस ये किसी, अ, शॉप यानी कि ऐसे हॉस्पिटल में अगर आप जॉब कर रहे हो तो वहां पर भी आपको GST चार्ज नहीं करना, ये ऑलरेडी पहले से पता रहता है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। ठीक है सर, चलिए तो आज हमने देखा exemption from GST. कैसे लग रहे हैं सर आपको क्लासेस हमारी, पढ़ने में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अगर आपको कोई भी डाउट्स होता है हमारे साथ में शेयर करें, हमारे साथ आप जुड़े रहिए। ऐसा नहीं है कि सर आपने हमारा कोर्स परचेज कर लिया और आप हमें भूल गए, हम आपको भूलने नहीं देंगे। हमारी टीम आपको टाइम टू टाइम पे कॉल करेगी, रेगुलर क्लासेस आप ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं, डाउट सेशन आप ज्वाइन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इसका भी ध्यान रखा जाएगा। चलिए तो आज के लिए बस इतना, नेक्स्ट लेक्चर में हम फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।